So hello friends, welcome to YouTubestudy। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं क्लास 12th की Chemistry के जो विलयन चैप्टर है और ऊष्मागतिकी चैप्टर है, तो दोनों चैप्टर को इसमें कवर करके बताने वाले हैं कि कौन कौन से ऐसे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है जो Board exam के लिए बहुत ही मतलब अनिवार्य है, आने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट बताते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि ऐसे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए अपना नोट्स निकालिए और फटाफट से ट्रिक लगाना स्टार्ट कर दीजिए। देखिए यहाँ पे विलयन चैप्टर से पहले अति लघुत्तरीय प्रश्न के बारे में बात करते हैं। तो ये पहला नंबर जो है मोलरता को उदाहरण सहित समझाइए। जो ये मोलरता को उदाहरण सहित समझाना, ये क्वेश्चन देखिए कितने बार Board exam में पूछा गया है। 2010 में पूछा गया था, 12 में और 13 में, 16 में, इसके बाद 17 में पूछा गया था, ठीक है ना। इस टाइप से आ रहा है, तो इसको जरूर अपने नोट्स में ट्रिक लगाइए और फटाफट से याद करते चलिए। अब देखिए सेकंड नंबर, वांट हाफ गुणक क्या है। वांट हाफ गुणक क्या है, ये देखिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि 2012 में, 14 में, 16 में और 17 में, 18 में इस टाइप से जरूर आया। आपने सीरीज को निकाल कर आप देख सकते हैं कि कैसे कैसे आए हैं। आप चलते हैं यहाँ पे थर्ड नंबर, जो ये न्यूमेरिकल है, ठीक है ना। ये न्यूमेरिकल 5 नंबर का आता है यहाँ से, तो न्यूमेरिकल ये 5 नंबर का आने वाला है, तो शुरू से जरूर अंत तक देख लीजिए। एक कार्बनिक पदार्थ जिसका अणुभार 342 और के एक, एक प्रतिशत जलीय विलयन का 27 डिग्री सेल्सियस पर परासरण दाब 546.7 मिमी पाया गया, ठीक है। तो विलयन स्थिरांक का मान ज्ञात कीजिए। तो आप देख सकते हैं और अपने मतलब नोट्स में ट्रिक लगाकर इसको जल्दी से आप क्लियर कर लीजिए। और ये क्वेश्चन 2018 में पूछा गया था, ठीक है। अब बात करते हैं 4 नंबर क्वेश्चन की। तो जो 17 डिग्री सेल्सियस पर सुक्रोज के 1.75 ग्राम को 150 मिली जल में विलय किया जाता है, परासरण दाब की गणना कीजिए। ये भी क्वेश्चन बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट है क्योंकि देखिए यहाँ पे वेरी इंपॉर्टेंट 2016 में और 18 में भी आया था। चलते हैं हम नेक्स्ट चैप्टर जो हमारा ऊष्मागतिकी। तो नेक्स्ट चैप्टर है ऊष्मागतिकी यानी थर्मोडायनेमिक्स। तो इस चैप्टर से जो भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है इसको भी जल्दी से देख लीजिए, ट्रिक लगाइए। अति लघुत्तरीय प्रश्न के बारे में पहले बात करेंगे इसमें भी। तो सबसे पहले इसमें छह नंबर के बाद, ए, पांच नंबर के बाद, सॉरी यहाँ पे चा-, 5 नंबर है, साम्य स्थिरांक को परिभाषित कीजिए। जो क्वेश्चन है कि साम्य स्थिरांक को परिभाषित कीजिए, ये बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट है, हर साल आता है। तो देखिए यहाँ पे 2011 में आया था, 13 में, 16 में और 18 में, मतलब ऐसे ही करके आता है। मतलब, उम, पेपर में एक ही कोड नहीं होते हैं, हर साल ये क्वेश्चन आता है, हर, हर, हर अनेक जो कोड होते हैं उसमें, तो क्या जरूरी है आप में भी आ सकता है, ठीक है। 6 नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि सम आयन प्रभाव के आयनन सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। ये जो क्वेश्चन देख रहे हैं सम आयन प्रभाव के आयनन सिद्धांत की व्याख्या कीजिए, ये भी क्वेश्चन 2012 में, 13 में, 15 में, 16 में और 18 में इस टाइप से आया है। आप अपने सीरीज से जरूर देख सकते हैं, श्योरली इसको फास्ट देखिए। नेक्स्ट चलते हैं इधर।
तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन जो है थोड़ा सा, तो ये प्रश्न है लघु उत्तरी प्रश्न। इस प्रश्न मतलब इसमें से आपको पांच नंबर के क्वेश्चन आएंगे। तो देखिए यहाँ पे सात नंबर जो है द्रव्यानुपाती क्रिया के नियम की परिभाषा दीजिए, मतलब परिभाषा कीजिए उसका, तथा निम्नलिखित उत्क्रमणीय तथा क्रिया का साम्य स्थिरांक निकालिए। ये भी क्वेश्चन जो देख रहे हैं आप बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट, क्योंकि 2013 में, 15 में, 17 में और 18 में इस तरह करके आया है, ठीक है। द्रव्यानुपाती किस क्रिया के नियम की परिभाषा दीजिए, मतलब ये भी देना है। अब चलते हैं एट नंबर, जो एट नंबर हमारा क्वेश्चन है, देखिए ध्यान से कि अभिक्रिया N two plus three S two यहाँ पे रिएक्शन होने के बाद क्या बनाया है, तो two N S three plus मतलब क्यू मतलब कैलोरी के लिए साम्य स्थिरांक व्यंजक की उत्पत्ति कीजिए, मतलब यहाँ पे वो बताना है, और इस पर ताप के प्रभाव को समझाइए। दो क्वेश्चन मतलब इस टाइप से कर दिया इसमें, तो आपको दोनों इसमें समझाकर और बताना होगा कि क्या होगा इसका। तो एग्जाम में जरूर आएगा, तो मोस्ट इंपोर्टेंट है, 2015 में और 17 में भी आया था, क्या हो सकता है 19 में भी आ सकता है। तो देखिए यहाँ पे वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, और चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और देखिए क्वेश्चन अगर आप लेना चाहते हैं तो क्वेश्चन को बीच में वीडियो को रोक रोक के और ट्रिक लगा लीजिए, ठीक है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks for watching.